छठ पे बिहारियों का वो जलवा दिखा और बिहार का वो दबदबा दिखा जिसे देखने के बाद ऐसा प्रतीत हुआ कि छठ सिर्फ बिहार का ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मनाए जाने वाला पर्व बन चुका है। क्योंकि जिस तरीके से तस्वीरें सामने आई है देश के कई हिस्सों से, और देश ही छोड़ दीजिए, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड के कई हिस्सों से ऐसी तस्वीरें आई जिससे ऐसे लगने लगा कि छठ सिर्फ भारत का नहीं, बिहार का नहीं, बल्कि इंटरनेशनल पर्व बन चुका है। और ये जो आस्था है जो सिर्फ बिहारियों की थी, अब ये आस्था का पूजा जो है वो पूरी दुनिया कर रही है। क्या है पूरा मामला, किस तरीके से तस्वीरें आ रही हैं विदेशों से, अब जब छठ बीत चुका है उसके बाद ये सब कुछ जब आप देखेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे कि अपने लोक आस्था का पर्व छठ महापर्व किस तरीके से पूरी दुनिया में छाया हुआ है और छठी मैया और छठ का पूरे दुनिया में डंका बज रहा है। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। अभी आप देख लीजिए, कल ही छठ बीता, हम सब लोगों ने बड़े धूमधाम से छठ मनाया भी और बिहार में छठ का उल्लास कुछ और ही देखने को मिलता है। बड़े हर्षोल्लास के साथ आपने देखा होगा एकदम से छठ माई का जो घाट था वो जगमगा रहा था। लोग लाखों की संख्या में बाहर से बिहार आए थे, करोड़ों की संख्या में लोग घाट पे पहुंचे थे और ये सब कुछ जो लोग देख रहे थे वो एकदम से एकदम पूरा माहौल बन जा रहा था। इतना मनोरम दृश्य सिर्फ छठ में ही बिहार में देखने को मिलता है। लेकिन अब सिर्फ बिहार में नहीं, सोशल मीडिया के दौर में जब विदेशों से तस्वीरें आनी शुरू हुई तो पता चला कि भाई साहब छठ सिर्फ बिहार में नहीं मनाया जाता बल्कि देश विदेश में भी मनाया जाता है। और जिस आस्था के साथ, जिस भावना के साथ बिहारी छठ मनाते हैं, उसी भावना के साथ अगर यहाँ के बिहारवासी किसी और देश में रहते हैं तो वहां पे भी छठ मनाते हैं और वहां का भी माहौल कुछ बिहार जैसा ही हो जाता है। अब देख लीजिए, ये पहली तस्वीर अबू धाबी से आई है। अबू धाबी एक मुस्लिम कंट्री है और आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरीके से ये घाट बनाया गया है, यहाँ पे पूरा ईख वीख का व्यवस्था किया गया है और जिस तरीके से आपको हुजूम दिखाई दे रहा है, तमाम लोगों की जो संख्या दिखाई दे रही है, वो इस बात का गवाह है कि छठ सिर्फ बिहार में नहीं मनाया जा रहा है भाई साहब, बल्कि पूरी दुनिया में बहुत शानदार तरीके से मनाया जा रहा है। और जो भी बिहारी बिहार को छोड़ के किसी और देश में उपस्थित है वो इसी आस्था के साथ वहां पे भी छठ मना रहे हैं। अब देख लीजिए, शाम का वक्त है और किस तरीके से सैकड़ों लोगों की भीड़ जो है ये छठ मना रही है। अबू धाबी में एक घाट का सीन है, अभी कई ऐसे घाट बने थे और इस तरीके की तस्वीरें आई थी। अब पूरा तस्वीर तो यहां लगा नहीं सकता, लेकिन ये देख लीजिए, एक तस्वीर से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अबू धाबी में क्या माहौल था।
अब दूसरा आप ये देख लीजिए, ये तस्वीर जो है ये अमेरिका का है। अब अमेरिका में पूरा माहौल बना हुआ है, यहाँ पे तालाब बनाए गए हैं और देख लीजिए एकदम अमेरिकन स्टाइल में यहाँ पे छठ हो रहा है। अमेरिका में भी वो जो बिहार का एक भावना है उसकी कितनी कद्र की जा रही है। और जब तमाम गोरे लोगों के सामने बिहारी अपने छठ को मना रहे थे तो सब लोग हतप्रभ थे और इसके अलावा इस छठ व्रत में शरीक भी हुए थे। और यही है छठ का पावर, यही है बिहारियों का पावर। जो ये देख लीजिए, एक तरफ अबू धाबी, इधर अमेरिका, इधर ये है आयरलैंड का दृश्य। आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से आयरलैंड में ये पूरा एकदम बिहारी परिवार और कई परिवार एक साथ मिलके यहाँ पे छठ मना रहे हैं। और यहाँ पे भी ये लोक आस्था का जो छठ पर्व है उसको बड़े धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। लोग इसमें शरीक हो रहे हैं और सिर्फ बिहारी नहीं बल्कि वहां के लोकल भी इनके इस पर्व में शरीक हो रहे हैं। इनको बड़ा मजा आ रहा है इस छठ को देखने में, क्योंकि छठ जिस तरीके से मनाया जाता है वो वाकई बड़ा मतलब एक मनोरम दृश्य जो है वो होता है। इसीलिए हम सब लोग बिहार आते हैं छठ में। लेकिन जो बिहार नहीं आ पाते, जो विदेशों में रहते हैं, वो वहीं पे छठ मना रहे हैं, वहीं पे पूरा माहौल भौकाल बन रहा है। और आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं किस तरीके का माहौल बना था छठ का, क्या पावर है छठ का, क्या पावर है बिहारियों का। और ये जो तस्वीर है वो ऑस्ट्रेलिया का है। वो कहा जाता है ना भाई, एक दो जगह नहीं, सात समंदर पार तक अपना जलवा दिखाई दे रहा है। अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, इस तरीके से ये तो भीड़ आप देख रहे हैं, एकदम से फोटो में आप एकदम से अंदाजा लगा दे रहे होंगे कि किस तरीके से यहाँ पे हुजूम जो है वो निकला हुआ है। और ये एक घाट की तस्वीर है। अगर आप अलग-अलग इन देशों के घाटों पे नजर डालिएगा तो आपको ये लग जाएगा कि भाई छठ सिर्फ अब बिहार का पर्व नहीं रहा, भारत का पर्व नहीं रहा, बल्कि ये पर्व अब इंटरनेशनल हो गया है और इंटरनेशनल तौर पे इस पर्व को लोग अपना रहे हैं। बाकी हम बिहारी हैं और बिहारी होने के नाते भी इस जानकारी को हम तक पहुंचनी चाहिए थी कि जो हमारे लोक आस्था का पर्व है इसे किस तरीके से लोग धूमधाम के साथ मना रहे हैं। अब इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और जिस तरीके से पूरे बिहार का डंका जो है वो देश विदेशों में बज रहा है, उसे देखने के बाद आपके दिल में क्या चल रहा है कमेंट करके अपना विचार हम तक पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।